रोविश शर्मा डे नाइट टेस्ट में उतरते ही वड़ा रेकॉड कर लेंगे अपने नाम बनेंगे पहले खिलाडी टेस्ट किर्केट की सुरूबात 1878 में हुई थी इसके करीब 90 साल बाद बन्डे किर्केट आई और दोजार पांच में ची-टВनटी इंटरनेशनल किर्केट सुरूबात हुई थी 2015 में Day Night Test Match की शुरूबात हुई भारती टीम बंगलादेश के खिलाब 22 नमंबर से Day Night Test Match खेलेगी भारती टीम ने अभी तक कोई भी Day Night Test नहीं खेला 15 दिन में तीनों गैंदों से खेलेंगे बंडे और T20 किरकेट सफीद गैंदों से खेली जाती है भारती टीम के सलामे बले बार रोही शर्मा यह कारनामा करने वाले पहले खेलाडी बनने वाले हैं उन्होंने 10 नमंबर को बांगलादेश के खिलाम अंतिम T20 मुकाबला खेला था इस मैच में रोही टीम के कप्तान भी थे इसके बाद इंदोर में हुए पहले टेस्ट मैच में भी भाई टीम का हिस्सा थे भारती टीम ने एक पारी में ही बल्ले वाजी की और उससे उनके बल्ले से सिर्फ 6 रन निकले भारत ने मुकाबले को पारी और 130 रनों से बड़े अंतर से अपने नाम किया रोहिष शर्मा खेलना तै रोहिष श्रमा का कॉलकत्ता में बांगलादेस के खेलना तै रहा दच्छन अफ्रीका के खेलाब सिर्फ से टेस्ट सलामी बल्लीवास बने रोहित ने उनके बास से बहनतरीन खेल खेल खिलाया इसी बज़य से टीम में उनकी जगह पक्की हो चुकी है। खेलने वाले पहले खिलाड़ी बन जाएंगे। रोई श्यर्मा के बारे में आपका क्या कहना हैं हमें कॉमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार।